अपने चैनल दे स्वाज़ आपकल करांगे जदो भी आपको यूज़ कड़ी लाएं जानने आपनों किडियां किडियां ची जाना त्यान लखना चाहिएदा पहले नमबर दे अपर चैक करांगे ओल लेवल ते हैड कैस्केट कि अधर लेवल चैक करने आपका है इंजन और दा टक करना है खोल के उधे अंदर चैक करना है कि इस तरह आदा कोई वाइट फॉम टाइप ता नहीं कुछ बढ़ने होया चाग जड़ी हों दिया ओता नहीं बनी हुई यह इस तरह भी बनी हो सकती है ज़िदा मतलब है कि हैट है कि आब लेवल जेक कर अगर खोल ठीटाब एपना स्टेप हो गया थी पांढ़ स्टें लेवल चैक करेंगे कि इंजन देवा ओंसल लेवल चैक करेंगे विदा तो दुस्कणि छा दर बनीैप स्टिक है बखार ऊधें ऊपर को इपर वाइट uda रख्क क्लार या श्टकी रिप्स्टिक दे विच्चों जड़ा तेल है इंजन ऑईल हो बार नहीं आ रहे है उते शोटे-शोटे कान भी बार नहीं होने चाहिए क्योंकि जे आ रहे होंगे तो उसी देख पड़ साकते हूं जो लिख्या होया उपर के ए बैक कंप्रेशन हो सकती है इस दा मतलब की हंद कि पिस्टन रिंग ओड़ चुकिया इंजन खतम हो चुकिया तो इन्हों नमें इंजन दी लोड है इस कर देनूं जे एस विच्चों तेल बाहर आ रहा है तो नेक्स्ट अपना जड़ा तेंगा वह आपा मेंजी चेक करना है ट्रांसमिशन उदेशन नॉइस ते उदा ओध लेवन सो यह सुब्रू दी गडिया जी सो अल वील ड्राइब गडिया एधि दो डिप स्टिक्स ने चार तो दुसी चेक कर सकते हूं तेल दा रंग तो मैं दोनों तरफ दिया जिडिया लेफ्ट ने राइट साइड ते डिप स्टिक्स अदों में चेक की थी आने इदे विच ऑल गूड सी गा नेक्स्ट जिट अपना स्टेप होगा कूलेंट लेवल कूलेंट कंडिशन सो कूलेंट दा टकन कोल के चेक कर लाना कि विच कूलेंट है भी के नहीं रिजर्वाइब दे अंदर इस तरह मिनिमम एंड मैक्सिमम दी उपर हों दिया जी वो चेक कर लेनी है प्रणी नेक्सट ब्रेक फलूड लेवल एंड कंडिशन ब्रेक फलूड दी जड़ेंट रिजर्वाइब रहा उन कोला कि अपचेक कराएंगे कि ब्रेक फलूड द जड़ा कंडिशन के इस तरह दिए ओ ज्जादे एक पाला यां गारा थे नहीं होया है जीर्णा होया है मत लेवल एंड कंडिशन हर एक चीज दे उपर अपनों मिनिममम एना मैक्समीम दी गेज में लिए हो आपके चेक करनी है इस दे अंदर भी आपके चेक करनाँगे कि अपना लेवल दे कंडिशन देल दी सही है जा नहीं है उच चेक करना तो बार टाइट करके जंगी तरह नेक् लीकेज नहीं हो गए जिस तरह तुस्य देख सकते हैं कि थोटा जा और लीक है पर यह पहला दा होया होया है जो अल्ड़ी फिक्स जा तो इस तरह आपा चेक करना भी किते भी और लीक नहोंने होए मेंली जदो अपा इंजिन ट्रांस्मिशन दी जिते ट्रांस्मिशन जो बात वड्डा खर्च जाया है अंग तो स्टेरिंग लीकेज पम्प लीकेज चेक कर सकते होँ तुसी 3500-400 डॉलर दा खर्च है गागा यह लिए नेक्स्ट अपना एर कंप्रेसर चेक कर सकते हूं एक प्रेसर है जी जड़ा त्राइंगल बनें हुए यह वह उप्रेसर क्लच सो तुसी अंदर हो एसी दा बटन आउन ते अउपर एसी लिक्या हुंदा उन्हों आउन ते आउफ करके चेक करना कि एक कुमना स्टार्ट होगा जदो आउन करोगे तो बंद होगा तो आउफ करोगे तो तो पता लग जोगा कि कंप्रैसर ओक्या एसी गोड़ा इवन इस अपाव इंटर से देवेच गड़ी लाइन जा रहे हैं थे नेक्स्ट आपा पार्किंग ब्रेक चेक करांगे अपनी हैं जो उन्हों अपा पूरा उपर खेचेंगें इंगेज करके घड़ी ट्राइब देविच पाके ब्रेक शड़नी है कि अपने आप उपर आ रहे है कि नहीं आ रहे है मतलब ब्रेक इंग शिस्टम दे विच वी प्रॉब्लम है नेक्स्ट गड़ी देव पर कोई व ज़स्ट तो इस तरह दी चोटी मोटी जडी रस्ट होएगी माइनर रस्ट ओ ओक्या इन्हों आपका फिक्स कर सकते हैं इसली टच अप पेंट देना बंदरा तुभी डॉलर दा मारकर हो दा तुछी कर सकते हूं इस तरह दी रस्ट है जो उस दे उपर भी स्प्रे कर किया आपका वाई यह चेक करांगे अंडर बॉड़ी वी रस्ट चैक करनी कि इस तरह दिया वी गडिया मैं देखिया हूं याने के इस तरह दिया मैल दिया भाई ने 556.700 डॉलर दिया उननो ना लो क्योंकि एक डिडा में फ्रेमींक लिया होया इदा कोई पता नियाने कि ते कि सब्सक्राइब कोई शीजा उपर ले जाने वेच प्रॉब्लम ना होवे रमोट लॉग है रमोट चेक करो गटीजा जड़े साइड मिरर ने बाहर अपनी डीजे साइड चेक मिरर उन्हानु चेक करोगे वह प्रॉपर लीवर कर रहे हो न सारिया लाइटां चेक करो फ्रंट हैड लाइट हाई बीम लोग बीम एवरीफिंग टेल लाइट इंडिकेटर एवरीफिंग चेक करके तरी लोग तो यह सारा कुछ में जो हैसी वह मैं तो अंदास देता है तो तन्वा तो रबाब बाब अपने चैनल दे इस वीडियो नो देकर ली तो जे ए वीडियो हेलपफुल लगी हो गेता प्लीज लाइक शेयर एंड कमेंट एंड सब्सक्राइब कोई भी तो अदि कोई दिया जान तो नो कोई क्वेश्चन तुसी पुछना है तुसी में नो कमेंट कर सकने है इस वीडियो दियो पर तो नो जल्द तो जल्द रप्लाइबैक करूं है थैंक यू